जो अदानी जी का मुद्दा है उससे डरे हुए हैं अदानी जी और प्रधानमंत्री का रिष्टा क्या है डिफेंस कॉंट्रेक्स अदानी जी को दिये जा रहे हैं वो क्यों दिये जा रहे हैं प्रधानमंत्री जी और स्टेट बैंक की चेर्मन और अदानी जी के साथ जो पहली responsibility पार्लमेंट में जवाब देने की है मगर मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलने देंगे आज सुबह मैं पार्लमेंट किया और मैंने स्पीकर से कहा कि मैं पार्लमेंट में बोलना चाहता हूँ, अपनी बात रखना चाहता हूँ सरकार के शायद चार मंत्रियों ने मेरे उपर अरोप लगाया है हाउस में अरोप लगाया है तो मेरा हक है कि मुझे पार्लमेंट हाउस में अपनी बात रखनी देनी चाहिए मगर मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलने देंगे मैं होपफुल हूँ कि कल मुझे बोलने दे आज एक मिनट के अंदर मेरे आने के बाद एक मिनट के अंदर उन्होंने हाउस को और जन कर दिया हुपफुल हूँ कि शायद कल मुझे बोलने दे क्योंकि मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ मगर पक्का नहीं मालूँ आइडिया ये है कि जो मैंने भाषन कुछ दिन पहले पार्लिमंट हाउस में दिया अदानी जी के बारे में और जो नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी का रिष्टा है उसके बारे में मैंने सवाल पूछे उस भाषन को पार्लिमंट हाउस में पूरा expunge कर दिया गया और उस भाषन में ऐसी कोई चीज नहीं थी जो public record से मैंने नहीं निका ली अकबारों से लोगों की statement से मैंने पूरा भाषन develop किया था और उसको expunge कर दिया गया ये पूरा मामला distract करने का मामला है सरकार और प्रधान मंत्री जो अदानी जी का मुद्दा है उससे डरे हुए है और इसलिए उन्हें ने ये पूरा तमाशा prepare किया है और मुझे लगता है कि वो मुझे Parliament House पे नहीं बोलने देंगे क्योंकि जो main सवाल है वो अभी भी table पे है अदानी जी और प्रधान मंत्री का रिष्टा क्या है जो defence contracts अदानी जी को दिये जा रहे है वो क्यों दिये जा रहे है जो स्रीलंका में बांगला देश में बात हुई है वो क्यों हुई किसने की Australia में जो प्रधान मंत्री जी और State Bank के chairman और अधानी जी के साथ जो मीटिंग हुई वो क्यों हुई उसमें क्या डिसकास हुआ तो ये सब सवाल हैं जो प्रधान मंत्री जवाब जिसके जवाब नहीं दे पारे हैं मैं MP हूँ तो मेरी पहली responsibility पार्लमेंट में जवाब देने की है और मैं चाहता हूँ कि पार्लमेंट में जवाब देने के बाद मैं आपके साथ detail में discussion करूँ